बच्चों, पिछले विडियो में हमने रुपए को पैसों में व्यक्त करना सीखा। इस विडियो में हम कुछ दिल्चस उदारन द्वारा इसके बारे में और जानेंगे। गगु आज राशन खरीदने आया है। उसने भोला से पहले एक किलो चने का दाम पूछा। भोला ने उससे कहा कि एक किलो चना आठ रुपए पचास पैसे का है। बच्चों क्या आप जानते हैं कि हम किसी भी वस्तू के दाम को इस तरह से भी लिखते हैं। यहाँ बिंदू डॉट के बाएं लिखी संख्या रुपए में है। और बिंदू डॉट के दाएं लिखी संख्या पैसे है। इस तरह एक किलो चने का दाम आठ रुपए पचास पैसे हुआ। और बच्चों क्या आपको याद है कि पिछले विडियो में हमने सीखा था कि एक रुपया सो पैसे के बराबर है। अब अगर हमें ये पता करना हो कि चने का दाम कितने पैसे हैं तो हम इसे कैसे करेंगे। एक रुपया एक सो पैसे के बराबर है। तो आठ रुपय हुए आठ गुणा एक सो या आठ सो पैसे। अब कुल कितने पैसे हुए ये पता लगाने के लिए हमें क्या करना होगा। जी हाँ, हमें आठ सो पैसे में पचास पैसे जोडने होंगे। इस तरह एक किलो चने का दाम हुआ आठ सो पचास पैसे। गग्गु ने भोला को चने की कीमत दे दी और एक किलो चना खरीद लिया। अब गग्गु ने भोला से एक बिस्कुट के पैकेट का दाम पूछा। भोला ने गगु को बिस्कुट का दाम बताया, अगर गगु ने भोला को बिस्कुट के लिए ये नोट और सिके दिये, तब क्या आप बता सकते हैं कि बिस्कुट के पैकेट का दाम क्या है? बिल्कुल ठीक यहां पांच रुपए और एक रुपए मिला कर हो गए छे रुपए और तीन पचास पैसे हुए कितने तीन गुना पचास या एक सो पचास पैसे इसे यदि हम रुपए में लिखें तो कितने रुपए होंगे एक सो पैसे हो गए एक रुपे और बची हमारे पास पचास पैसे इस तरह एक सो पचास पैसे हो गए एक रुपे और पचास पैसे अब हम अगर इसे छे रुपे में जोड़ दें तो बिस्कुट के पैकेट का दाम हुआ साथ रुपे और पचास पैसे इसे हम बिंदू का इस्तमाल कर कैसे लिखेंगे? ये बहुत आसान है इस तरह से एक बिंदू बनाए अब बिंदू की बाई और रुपे की संख्या साथ लिखिए और बिंदू की दाई और पैसे की संख्या पचास लिखिए इस तरह से हम बिस्कुट के पैकेट का दाम रुपे में लिख सकते हैं बच्चों, यहाँ एक साबुन की कीमत नोट और सिक्कों में दिखाई गई है क्या आप बता सकते हैं कि एक साबुन की कीमत कितनी है? आप चाहें तो विडियो को रोक कर इसका उत्तर ढूंड सकते हैं शाबाज बच्चों, आपने इसका उत्तर बिल्कुल सही ढूंडा है एक साबुन की कीमत तेरा रुपे पचास पैसे है यहाँ एक तालिका दी है बच्चों, क्या आप इस तालिका को भर सकते हैं? आप चाहें तो विडियो को रोक कर इसका उत्तर ढूंड सकते हैं शाबाज बच्चों, आपने इसे बिल्कुल सही तरह से पूरा किया है गगू अपनी खरीदी वस्तुएं लेकर अब अपने घर की ओर चल पड़ा बच्चों, इस विडियो में हमने कुछ दिल्चस उधारन द्वारा रुपे को पैसो में व्यक्ट करने के बारे में और जाना